जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बेहतर होंगे। और आप सभी जानते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 17 और 18 को होना है, जिसके लिए आप सभी के admit card आ गए हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने अपना अपना admit card जरूर डाउनलोड कर लिया होगा। और admit card डाउनलोड करने के बाद में कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका सब कुछ सही है, तो जिनका सब कुछ सही है वो तो आराम से अपने एग्ज़ाम को दे पाएंगे, लेकिन जिनके फार्म को भरते समय कुछ ना कुछ गलतियाँ हो गई थी, जैसे बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि हाँ सर हमारे नेम में प्रॉब्लम है, कोई कह रहा है कि सर हमारे डीओबी में प्रॉब्लम है, कोई कह रहा है कि सर हमारे नेम का एक वर्ड यहाँ पर गलत हो गया है। तो ऐसे बच्चे क्या करें, इनको ऐसे कौन से प्रूफ, यानी कि हम ये कह सकते हैं जब ये एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो भाई चूंकि आपके नाम में गलती हो चुकी है तो अब आप उनको किस तरीके से ये भरोसा दिलाओगे कि आप ही एग्जाम देने के लिए जा रहे हो, इसके लिए कौन-कौन से आईडी प्रूफ आपके पास होने चाहिए। तो आज की वीडियो में हम लोग उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जिनका सब कुछ सही है, तो जिस तरीके से आपने अपना admit card डाउनलोड किया होगा तो उसके नीचे उसका जो नोटिस होता है आपने उसको ज़रूर पढ़ा होगा, और अगर नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ लीजिएगा। वैसे तो मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ, आपको अपना एक जो फ़ोटोयुक्त आईडी प्रूफ होता है वो आपका आधार कार्ड हो सकता है, आपके पैन कार्ड पे भी आपका फ़ोटो होता है, तो ये चीज़ें आप वहाँ पर लेकर के जा सकते हो। दूसरी बात मैं ये बता दूं कि आप अपने फ़ोटो भी वहाँ पर लेकर के जाना। फ़ोटो जो आपने फार्म को भरते समय लगाया था आप वही फ़ोटो लेकर के जाना। और यहाँ पर देखो एक चीज़ होती है कि बच्चे क्या करते हैं कि चूँकि जब भी कोई भी फार्म आता है तो वहाँ पर ये लिखा होता है कि आप अपना करंट फ़ोटो वहाँ पर अपलोड करें, लेकिन बच्चे क्या करते हैं कि एक साल दो साल पुराना कोई अच्छा सा फोटो रखा होता है तो वो सोचते हैं चलो ठीक है इसी को यहाँ पर अपलोड कर दो। लेकिन जिन भी बच्चों ने अपना करंट का फोटो अपलोड किया होगा उसका यहाँ पर उनको क्या बेनिफिट मिलेगा, क्या फ़ायदा होगा, वो चीज़ अभी आगे आप लोग यहाँ पर समझ पाएंगे। तो जिनका सब कुछ सही है वो अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और जो फोटो आपने फार्म को भरते समय लगाया था सेम वही फोटो आप लेकर के जाएंगे। वैसे फ़ोटो की कोई ज़रूरत वहाँ पर नहीं पड़ती है, लेकिन आप अपने पास रख लीजिएगा। अगर ज़रूरत पड़ गई, अगर किसी ने कह दिया कि नहीं हमको वो चीज़ दिखाओ, तो फिर आप कहाँ से दिखाओगे, इसलिए आप उसको अपने साथ में रख लीजिएगा पहले से निकलवा करके, ठीक है, ताकि उस दिन अफरा तफरी ना मचे। अब ये तो बात होगी उनकी जिनका सब कुछ सही है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जिनके फार्म में कुछ ना कुछ गलतियाँ हैं वो क्या करें। तो देखो, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा जहां पर आप अपने admit card को मुझे सेंड कर पाएंगे। तो अगर आपको प्रॉब्लम है, आप खुद नहीं समझ पा रहे हैं कि आपके admit card में कौन-कौन सी गलती है, या फिर अगर आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता रहे हैं तो मुझे बता नहीं पा रहे हैं, तो आप अपने admit card को वहां पर सेंड कर दीजिएगा। मैं उसको देख लूंगा कि आपके पास कौन-कौन सी प्रॉब्लम है और उसके लिए कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप एग्जाम के टाइम पे लेके जा सकते हैं ताकि आपको एग्जाम में एंट्री मिल जाए, आपको वहां से बाहर ना होना पड़े। और उससे पहले मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बता दे रहा हूँ, अगर आप उन चीज़ों को समझ पा रहे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। देखो, जो आपका admit card डाउनलोड हुआ है इसमें आपके बारे में जितनी डिटेल है सबसे पहले तो हम उसको समझ लेते हैं।
आपका रोल नंबर है, आपका जो फुल नेम है वो है, और कैंडिडेट का फर्स्ट एंड लास्ट नेम है जो कि आपका फुल नेम ही होता है। यानी कि जब आप फर्स्ट नेम और लास्ट नेम भरते हैं, ये मिला करके ही आपका फुल नेम बनता है। तो दोनों चीज़ें यहाँ पर हैं। इसी में बच्चों के बहुत सारी गलतियां हुई हैं, उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। इसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाता है, एग्जाम सेंटर कोड आ जाता है, एग्जाम सेंटर नेम आ जाता है और एग्जाम सेंटर का जो आपका एड्रेस है वो, और उसके बाद में फिर टाइमिंग आपकी नीचे दी गई है। तो टाइमिंग से तो कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर जो आपकी पहचान बताता है वो है आपका केवल नाम, क्योंकि रोल नंबर भाई किसी का भी हो सकता है, ज़रूरी थोड़ी कि जिसका रोल नंबर है आप वही हो वहाँ पर जो एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हो, तो वो किसी का भी हो सकता है। अब आपका जो नाम है वही गलत है। और जो कुछ बच्चे ये कह रहे थे कि सर हमारा डीओबी गलत हो गया है, आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ गलत है, देखो आपके admit card पे आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो नहीं लिखा हुआ है कि वो उसको मैच करेंगे। और मैं एक चीज़ बता दूं कि आप जब वहां पर जाओगे तो आपका जो आइरिस है स्कैन किया जाएगा, आपका बायोमेट्रिक वहां पर होगा, यानी कि जो आपके फिंगर्स हैं उनको स्कैन किया जाएगा वहां पर। तो वो चीज़ें स्कैन इसलिए की जाएंगी क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब फॉर्म को भरा जा रहा था तो वहाँ पर आधार कार्ड मैंडेटरी नहीं था। इसका मतलब ये है कि आधार कार्ड में जो आपके फिंगर्स लगे हैं, आपका जो आइरिस स्कैन है, उससे मतलब नहीं है। यहाँ पर नए सिरे से आपका स्कैन होगा और इससे फ़ायदा ये होगा कि आपने ही एग्ज़ाम दिया है, ये बात यहाँ पर प्रूफ हो जाएगी। आपका आइरिस और आपके जो फिंगर्स हैं, यानी कि आपका जो बायोमेट्रिक है वो यहाँ पर ले लिया जाएगा। इसके बाद में जब आप डीवी देने के लिए जाएंगे तो डीवी में जैसे ही आपका फिर से आपका आइरिस लिया जाएगा या फिर आपका बायोमेट्रिक किया जाएगा तो तुरंत वहां पर यह पता चल जाएगा कि हाँ, जिस बच्चे ने एग्जाम दिया था ये वही बच्चा है। तो यहाँ तक बातें आपको समझ में आ गई हैं। अब हम बात करते हैं सर कि अगर हमारा नाम गलत है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। देखो यहाँ पर आप उनको अपना आधार कार्ड, आप उनको अपना पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें दिखा दो, फिर भी आप ये कैसे प्रूफ करोगे कि आप वही हो। तो इसके लिए देखो कुछ तरीके हैं जो मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर आपने अपना करंट फोटो अपलोड किया है तो वो आपके admit card पर भी है, और अगर आपके admit card में यानी कि आपके एप्लीकेशन में ऐसी प्रॉब्लम्स हैं तो आप अपना admit card जो निकलवाइएगा वो कलर में निकलवाइएगा, ब्लैक एंड वाइट मत निकलवाइएगा, कलर में निकलवाइएगा ताकि आपका जो फोटो है वो अच्छे से वहाँ पर विजिबल हो। उसके बाद में उसके उसी के जैसा आप फोटो भी निकलवा करके लेके जाइएगा, और अगर आपने करंट वाला अपलोड किया होगा तो आपका जो चेहरा अभी है वो उसमें सीधे सीधे अच्छे तरीके से दिख रहा होगा। इसके बाद में अब चूंकि नाम में बहुत ज़्यादा अगर मिसमैच है भाई, तो आप एक काम करिएगा, आपका जो अप्लीकेशन था जिसको आपने प्रिंट आउट करके रख लिया होगा, याद होगा आपको जब आपने फॉर्म भरा था, फॉर्म आपका सबमिट हो गया था, तो एक प्रिंट आउट वहाँ से निकला होगा, फाइनल प्रिंट जिसको हम लोग कहते हैं, तो वो आपने रख लिया होगा, आप उसको निकलवा लीजिएगा क्योंकि उसमें आपकी सारी डिटेल है। अब वहाँ से कैसे प्रूफ होगा कि ये जो admit card है वो आप ही का है? तो देखो उसमें आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वही रजिस्ट्रेशन नंबर आपके admit card पर है। अब admit card पे तो आपके बारे में कुछ भी नहीं दिया गया है, लेकिन वो जो एप्लीकेशन आपने भरा था उसमें आपके बारे में सारी चीज़ें दी गई हैं। तो आपके पास जो आपका आईडी प्रूफ है यहाँ से आप ये प्रूफ कर सकते हो कि वो जो अप्लीकेशन था वो आपका था और उस अप्लीकेशन के थ्रू ये प्रूफ हो जाएगा कि ये जो admit card है वो आपका है, तो आपको एग्जाम में वहाँ पर एंट्री मिल जाएगी अगर आपके नेम में ऐसे कुछ गलतियाँ हैं तो। अदरवाइज अगर आप प्रूफ नहीं कर पाओगे तो आप खुद जानते हो कि ऐसा एग्जाम में कितनी बड़ी धांधली होती है। तो इसके लिए श्योर है कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहेगा वो चीज़, तो अगर आपके पास थोड़ी सी भी गलतियां होंगी तो हो सकता है कि वो आपको बाहर करने में बिल्कुल भी हिचकिचाएंगे नहीं, क्योंकि उनके पास भाई मजबूरी होगी, वो भी नहीं समझ पाएंगे कि आप वही हो जिनका admit card है या फिर आपको दूसरे बन करके आए हो किसी का एग्जाम देने के लिए, तो उनके पास भी ये प्रॉब्लम होगी। तो आपको बाहर ना होना पड़े इसके लिए पहले से हम ये चीज़ें लेकर के जाएँ। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आपके पास ये सारी चीज़ें वहां पर लगेंगी, लेकिन अगर मान लो कि ऐसा कुछ होता है और वो आपको वहां पर रोकते हैं तो आप ये प्रूफ करने के लिए कि नहीं मैं वही हूं, इसके लिए आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी चीज़ें आप उनको दिखा सकते हो कि ये सारी चीज़ें मेरी हैं, आप यहाँ पर इनको मिला सकते हो, तो वो आपको वहाँ पर एंट्री दे देंगे। क्योंकि जब सारी चीज़ें प्रूफ हो जाएंगी तो फिर वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी बात यह है कि एग्जाम सेंटर पर आप थोड़ा पहले पहुंच जाइएगा, ताकि जब भी एंट्री होनी हो तो आप पहले लाइन में लग जाएं, क्योंकि आपके admit card में प्रॉब्लम है तो अगर ऐसा कुछ होता है, ऐसी कुछ डिस्टर्बेंस आती हैं, ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, तो आप उनको सॉल्व कर सको और आपके पास पर्याप्त टाइम वहाँ पर होना चाहिए। अगर आप लास्ट पे एकदम पहुँचते हो कि नहीं बस गेट बंद ही होने वाला है, तो फिर श्योर है कि वो आपकी चाह करके भी कोई हेल्प नहीं कर पाएंगे और आपको वहाँ से बाहर ही कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप वहाँ पर जल्दी पहुँच जाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। तो उम्मीद है कि ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी और डरने की ज़रूरत नहीं है। इसके पहले भी जब आपने फॉर्म को भरा था तब भी आपके दिमाग में तनाव था कि सर हमने सिग्नेचर ब्लू पेन से कर दिया है, फ़ोटो का बैकग्राउंड सही नहीं है, तो सर हमारा admit card आएगा कि रिजेक्ट हो जाएगा। हो सकता है कि आपको किसी ने ये कहा भी हो कि नहीं, हो सकता है रिजेक्ट भी हो जाए, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि रिजेक्ट नहीं होगा, वो चीज़ें आएंगी। तो ये जो छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है इसकी वजह से I think कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर आप इन चीज़ों को दिखा देते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पर दिखा दोगे तो आपको वहाँ पर एंट्री मिल जाएगी। तो इसलिए आपको परेशान नहीं होना है। जो भी दिन आपके पास अभी बचे हुए हैं, एक दो दिन, आपको अपनी तैयारी करनी है और जो भी चीज़ मैंने आपको बताई है इसको पहले से प्रिपेयर करके आपको रख लेना है, ताकि उस दिन आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। ध्यान रहे, पहले से सारी चीज़ें तैयार होनी चाहिए। तो बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो फिर मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, और इस वीडियो को शेयर करना तो आपका कर्तव्य है, इसको आप जरूर करेंगे। और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। जय हिंद।